जैसा हमने सुवर्णा चैरिटेबल ट्रस्ट का इतिहास देखा, एक लंबे समय से कार्यरत इस प्रकार की ट्रस्ट है और एक छोटा हॉस्पिटल, फिर डायलिसिस सेंटर, यहां से लेकर 2019 में जब योगेश भाई के कांधों पर ट्रस्ट की जिम्मेवारी आई और उन्होंने तय किया कि 140 बेड का यह अत्याधुनिक इस प्रकार का हॉस्पिटल वो तैयार करेंगे, तो एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी थी। और अक्सर वो मुझसे चर्चा करते थे तो उनके मन में यही चिंता होती थी कि ये जिम्मेवारी तो मैंने ली है, लेकिन क्या मैं इसे पूरी कर पाऊंगा। और एक स्वयंसेवक कैसा होता है, तो योगेश भाई ने जब उनके मन में ये शंका थी कि इसके लिए मैं पैसा खड़ा कर पाऊंगा कि नहीं, उस समय उन्होंने ये भी प्लान तैयार किया था कि समय पर पैसा नहीं आया तो मैं अपना घर भी बेच दूंगा, लेकिन इसको मैं पूरा करूंगा। ये समर्पण की वृत्ति के साथ उन्होंने इसको तैयार किया। मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे योगेश जी को मैं इतने सालों से जानता हूं और जिस कार्य को हाथ में लेते हैं उसमें अपनी पूरी श्रद्धा और निष्ठा रखते हैं और पूरी क्षमता के साथ वो काम पूरा करते हैं। मैं ऐसा मानता हूं कि समर्पित कार्यकर्ता ये बहुत कम दिखाई पड़ते हैं, लेकिन समर्पित कार्यकर्ताओं के का अगर हम विचार करें तो मेरे सामने योगेश भाई का नाम आता है, जो हर काम पूरे समर्पण के साथ करते हैं। और इसलिए भाषण देना तो आसान होता है, लेकिन उसको कृति में लाना कठिन होता है। लेकिन आज योगेश भाई ने अपने भाषण में जिन शब्दों का उपयोग किया, उन सारी चीजों को अपने कृति में लाने का काम योगेश भाई करते हैं। इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि उनका जो चरित्र है वो बिरला है और एक राजनेता के साथ-साथ अपनी सामाजिक भावना को उन्होंने हमेशा जागरूक रखा है और सेवा का जो मंत्र एक स्वयंसेवक के रूप में उन्होंने बचपन से सीखा, उस मंत्र को ही लगातार यथार्थ में लाने का प्रयास ये योगेश भाई करते हैं। इसलिए मैं योगेश भाई आपको और सुवर्णा चैरिटेबल ट्रस्ट की पूरी टीम को बहुत-बहुत शुभकामनाएं देता हूं।